हेलो फ्रेंड्स, तो पिछले वीडियो में देखा था कि रो विजिट क्या होता है और उसको कैसे यूज करते हैं। इस वीडियो में सिमिलर टॉपिक है, हमने रो कवर कर लिया है, Column क्या होता है वो देखेंगे। उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो देखिए, जैसे रो विजिट था उसका क्या यूज था कि अगर हमें बहुत सारे चिल्ड्रन को हॉरिजॉन्टल प्लेस करना होता था तो हम रो विजिट का यूज करते हैं। Column widget किस लिए यूज करते हैं अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा, एग्जाम्पल दिखाई देता हूँ आपको, बाकी आप समझदार तो हैं, रो आपने कवर किया था, Column आपको समझ में आ ही जाएगा। देखिए, अगर हमें बहुत सारे चिल्ड्रन को, जैसे ये दो तीन बहुत सारे हैं ऐसे यहाँ पर, अगर इनको हमें वर्टिकली प्लेस करना है एक के बाद एक, तो हम यूज करते हैं Column widget का। देखिए ये देखिए यहाँ पे मैंने बना के रखा है पहले से, हमें पहला बॉक्स, दूसरा बॉक्स ये रहा, तीसरा बॉक्स ये रहा। अगर हमें इनको वर्टिकली प्लेस करना है एक के बाद एक, तो हम यूज करेंगे Column widget का। चलते हैं कोड पे और देखते हैं कैसे यूज करते हैं इसको। देखिए पहले तो हम यहाँ से रो रिमूव कर देते हैं पूरी, आपको दोबारा से समझ में आएगा। ठीक है, सेंटर में बनाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं हम Column, Column यूज करने के लिए Column लिखेंगे। सेम इसके अंदर चाइल्ड नहीं होगा क्योंकि Column widget जो होता है वो बहुत सारे चिल्ड्रन अपने अंदर लेता है, एक के बाद एक जो आपको प्लेस करने हैं। तो यहाँ पे भी आपको लिखना होगा सिर्फ चिल्ड्रन। अब जो चिल्ड्रन आपको प्लेस करने हैं वो यहाँ पे लिख दो। अपन दोबारा से कंटेनर बना देते हैं, कंटेनर जिसकी हाइट होगी हंड्रेड, यहाँ पे विड्थ होगी हंड्रेड और इसका कलर देते हैं कंस्ट्रेंट नहीं, कलर, कलर डॉट ऑरेंज। अब इसको सेव करते हैं। देखिए ये इसका पहला विजिट जो हमें हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में प्लेस करना था वो आ गया। अभी आपको ऐसे तो दिखेगा नहीं कि हम करना क्या चाह रहे हैं, इसको ओपन करते हैं, सेव। अब देखिए इसका कलर चेंज करते हैं, एक का हम करते हैं रेड ताकि आपको चेंजेस दिखें, दूसरा करते हैं ग्रीन। ट्रैफिक लाइट बनाए क्या अपन, रेड ग्रीन ऑरेंज नहीं होता, येलो होता है, चलो छोड़ो, ट्रैफिक लाइट तो आप बना ही लोगे। ये देखिए अगर हमें बहुत सारे विजिट्स को वर्टिकली प्लेस करना होता है तो हम Column widget का यूज करते हैं। अब इसमें भी वही मेन एक्सिस अलाइनमेंट, इसकी मेन एक्सिस होती है वर्टिकल और रो की होती थी हॉरिजॉन्टल। तो अगर मान लीजिए आपको ये सारे विजिट यहाँ सेंटर से स्टार्ट होनी चाहिए तो आप लिखोगे यहाँ पे main axis alignment, main axis alignment dot centre और सेव करोगे, ये विजिट्स इसके सेंटर से स्टार्ट हो जाएंगे। अब अगर आपको इनके बीच में स्पेस इवनली चाहिए तो आप यहाँ पे लिखोगे डॉट स्पेस इवनली और यहाँ पे देखिए सबके बीच में इक्वल स्पेसेस आ गए। तो बेसिकली यही यूज था Column widget का और हम कैसे यूज करते हैं आपने देख ही लिया। अगर हमें कई एलिमेंट्स को वर्टिकल डायरेक्शन में प्लेस करना है तो हम यूज करेंगे Column widget का। उसके बाद आप अपने विजिट बनाइए, जो भी आपको लिखना है, टेक्स्ट, आइकन, इमेजेस, वो आप यहाँ पे बनाते रहिए और जो ऑर्डर इनका होगा उस हिसाब से हमारा Column उसके विजिट्स बनाता रहेगा। अब देखिए एक एरर मैं दिखा देता हूँ आपको आएगी अगर आप यहाँ पे चिल्ड्रन इंक्रीज कर देते हैं मान लीजिए, आप बहुत ज़्यादा चिल्ड्रन, इतने में एरर आनी चाहिए, नहीं इतने में नहीं आएगी, एक और, हाँ ये देखिए, अगर आपके जो यहाँ पे चिल्ड्रन है वो अगर फ़ोन की हाइट से ज़्यादा हो गई उन सबकी हाइट का सम, तो यहाँ पे आपको नीचे बॉटम ओवरफ्लो एरर मिलेगी। इसको रिमूव कर कैसे करते हैं ये हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे। अभी के लिए इस वीडियो का कॉन्सेप्ट था कि column widget क्या होता है और उसको हम कैसे यूज़ करते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।